Hi guys, welcome to exam time, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं software evolution laws के बारे में तीन टाइप के software evolution laws होते हैं, S type, P type and E type तीनों के बारे में डिटेल से जानेंगे, उससे पहले आप लोगे software evolution laws के बारे में बता दें तो दोस्तों बिसकली एक scientist थे, Manny Lehmann तो दोस्तों इन्होंने जो है वो तीन different categories में software को बाटा था फस्ट टाइप है S type and second type है जो P type and third है E type तो हम बात करें इन तीनों laws के डिटेल से जानने के बारे में बड़ उससे पहले हम बात करें ज़रा software evolution क्या होता है तो basically software evolution refers to the process of developing software to meet changing requirements and environments over time तो क्या होता है कोई भी एक software बनता है तो उस टाइम जब बनता है तो उस टाइम की नीड के according बनता है वट क्या होता है कि टाइम टाइम पर हमारा नीड जो है वो चेंज होता रहता है और आगे और ज़रूते बढ़ते जाती है तो requirements के इसाब से उसमें और भी कुछ चेंज बगरा करने पड़ते हैं तो यही software revolution कहलाता है और अगर तुम डिटेल से जाना चाहते हो तो पर चैनल पर वीडियो मिल जाएगा ना अब आते हैं इसमें कैसे software आते हैं इसको पहले से ही पता होता है कि क्या इसका output रहने वाला है उसमें जो है वह चीज़ें पहले से ही fix रहती है इस टाइप software is least subjected to change hence this is the simplest of all यह जो है वो सबसे simple software होता है और इसमें change के वनजाइज होती है बहुत ही कम होती है इसमें कुछ चीज़ें जो है fix ही रहती है उसी के base पे यह काम करता है for example आप calculator का example ले लिजिए तो calculator में है कुछ चीज़ें जो है limited fix ही है और उसी के base पे काम करता है इसमें कैसे changes नहीं करने पड़ते है तो जैसा कि अभी हमने बात की थी software evolution के बारे में कि कोई भी changes जो है वो software में आते रहते हैं और टाइम टाइम बेह में उनको change करना पड़ता है वेट calculator में कैसा होता है अब देखो कि तो 3 साल पहले calculator को भी बना था अब यूज करो तो कु तो कुछ भी changes में करने की ज़रूत नहीं पड़ी तो static type के software जो है यही कलाते हैं अभी एक बार बन गए तो फिर उनमें चेंज करने की कुझाइज जो है वो लगवग ना के बराबर होती है और आगे वाले types को देखकर आप लोगो और अच्छे समझ में आ जाएगा तो पी procedure क्या कर सकता है बट क्या करेगा यह पहले से fix नहीं होता यह यूजर के according fix होता है कि यह करने पर क्या होगा in this software the specification can be described but the solution is not obvious instantly calculator में जो हमारा fix होता था output इतना आना है बट practical टाइप में क्या है कि हमने instructions तो दे दिए यह करने पर यह होगा यूजर क्या कर वैठेगा और किस टाइप का output आएगा यह बनाने वाले को नहीं पता है अब इसका example आप ले सकते हो gaming software gaming software कौन सा user किस टाइप से game खेलेगा इसके software has a high degree of evolution as there are various changes in laws taxes etc embedded type के software में क्या होता है कि यह जो है real world based होते हैं for example आप इस मिले सकते हो online trading software and online trading software का अगर example लो तो इसमें किसी को पता ही निया कि graph कहां जाने वाला है तो यह real world के according जो है आपके static टाइप practical टाइप एंड embedded टाइप फिर से एक वारिंग का quick revision कर ले तो static टाइप हो गया आपका calculator वाला जिसमें कि सब कुछ fix रहता है और उसमें कुछ भी change नहीं होना है यह जो है वह बहुत जादा simple होता है second हो आपका practical टाइप practical टाइप में हो गया कि gaming बगर जिस तरह से यूजर खेलेगा तो उस तरह से ही उसके एक्जामपल आने वाले हैं थर्ड होगी हमारा जो की embedded टाइप embedded टाइप में क्या है कि यह रियल वर्ल्ड के चलते हैं तो उसमें ट्रेडिंग का ग्राफ कहां जाएगा है फिर मौसम में कैसा मौसम हो सकता है कैसा क्या हमें नया कुछ देखने को मिल सकता है तो यह चीज़ें जो है बस possibility वाली होती है तो यह तीन टाइप के software evolution लॉस्ट है यह notes का screenshot जो है आप लोग ले लेना आज के इस वीडियो बस इतना ही software evolution के बारह में जानना चाहते हो तो डिटेल से इसका वीडियो आप लोग चैनल पर मिल कि आएका जाकर देख लेना इस वीडियो मसे इतना ही thank you so much for watching this video